उनके यहाँ तो माफियाओं का एक श्रृंखला भरा हुआ और उनके यहाँ किस तरह से संरक्षण दिया जाता है। और पार्टियों के बीच में गठबंधन हुआ, सभी की सहमति के बाद हमने सीटों की घोषणा की और पार्टियों के बीच में गठबंधन हुआ, सभी की सहमति के बाद हमने सीटों की घोषणा की।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, मेरा नाम प्रिंस मिश्रा है और आप Bharat Live देख रहे हैं। महागठबंधन ने सीट शेयरिंग को लेकर फॉर्मूले को तय कर दिया है, लेकिन जिस तरीके से आशा जताई जा रही थी कि पशुपति पारस कुमार और मुकेश सहनी जो है महागठबंधन के साथ आएंगे और महा महागठबंधन को है मजबूती प्रदान करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ और मुकेश सहनी और पशुपति पारस के उम्मीदों पर पानी फिरता हुआ नजर आ गया। लेकिन कहीं ना कहीं कयासों के बाजार ये में चर्चाओं में है कि जिस तरीके से राजद ने उम्मीदवारों को उतारा है वो माफिया से ताल्लुक़ रखते हैं, ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ऐसा ही भाजपा के प्रवक्ता कह रहे हैं। भाजपा के बयानों को आप सुनेंगे तो वो वहाँ पे आपको स्पष्ट पता चल जाएगा कि क्या मामला है। क्या सचमुच में आप लोग माफियाओं को टिकट दे रहे हैं?
कौन माफिया है, किसके संबंध में कह रहे हैं? भारतीय जनता पार्टी स्पष्ट करे। उनके यहाँ तो माफियाओं का एक श्रृंखला भरा हुआ है और उनके यहाँ किस तरह से संरक्षण दिया जाता है, ये देश की बेटियों ने जो आंदोलन किया, महिला खिलाड़ियों ने जो आंदोलन किया और जिस तरह से पूरी भाजपा उस एमपी के साथ खड़ी हो गई जिसका नाम है बृजभूषण शरण सिंह, तो अब इसके संबंध में बताने की आवश्यकता क्या है? ये तो अब देश की हर महिलाएं, देश की हर वो खिलाड़ी जो कहीं ना कहीं देश को अवार्ड दिलाने का काम की, वो कहती है कि बचा लो हमें वैसे भाजपा के नेताओं से, वैसे भाजपा के सांसदों से, वैसे भाजपा के कार्यकर्ताओं से जो महिलाओं के साथ यौनाचार अत्याचार की घटनाएं करती है, अब पूरी भाजपा उनके साथ खड़ी दिखाई देती है।
लेकिन दूसरी तरफ ये भी चर्चाएं हैं कि जिस तरीके से आप लोगों में सीट शेयरिंग नहीं हुआ था, उससे पहले जो है आप लोग जो है टिकट दे दिए अपने करीबी को, जो कि उचित नहीं था। और हाल फिलहाल के दिनों में जो है आपने सीट शेयरिंग को दिया और पूर्णिया की का, काफ़ी चर्चाएं हो रही है कि पप्पू यादव वहाँ से लड़ना चाह रहे थे और वहाँ से जो है आप लोग अपने बीमा भारती को उतार दिया।
भाई सबको पता है कि गठबंधन होता है पार्टियों के बीच में, और पार्टियों के बीच में गठबंधन हुआ, सभी की सहमति के बाद हमने सीटों की घोषणा की, सभी के विचारों के साथ, समन्वय के साथ हम गठबंधन और गठबंधन के प्रति ईमानदारी पूर्वक सम्मानजनक भाव से आगे बढ़ रहे हैं और किसी के साथ उस तरह का मामला नहीं है जिस तरह से एनडीए के अंदर हो रहा है। एनडीए के अंदर तो स्थिति ये है कि सत्ता और स्वार्थ के लिए भारतीय जनता पार्टी किसी हद तक जाकर समझौता कर रही है और एक अदद सीट के लिए भारतीय जनता पार्टी या भाजपा के नेता जिस तरह की राजनीति खेल खेल रहे हैं या जिस तरह का राजनीति कर रहे हैं वह स्पष्ट रूप से दिख रहा है। भारतीय जनता पार्टी की राजनीति पूरी तरह से जनता और जनता की उम्मीदों के खिलाफ चल रही है, जनता के विश्वास के खिलाफ चल रही है, ये स्पष्ट रूप से बताने की आवश्यकता नहीं है। और जिस तरह की राजनीति भारतीय जनता पार्टी करती रही है, नौजवानों के रोजगार को किस तरह से नफरत में बदल करके नफरत की राजनीति के सहारे वो चुनावी वैतरणी पार करती रही है। जिस दिन से Bihar में महागठबंधन की सरकार बनी थी, उसके बाद से भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के खेमे में जो बेचैनी देखी गई, क्योंकि नौजवानों ने हर जगह सवाल करना शुरू किया भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से कि कहाँ गया मेरा रोजगार, कहाँ गया मेरा नौकरी, हम नफरत की राजनीति को अब नहीं चाहते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी और पार्टियों के बीच में गठबंधन हुआ, सभी की सहमति के बाद हमने सीटों की घोषणा की। तो हम मुद्दों के आधार पर जनता के बीच में जा रहे हैं, जनता हमको समर्थन दे रही है, जनता हम पर विश्वास कर रही है और ये आपको स्पष्ट रूप से दिखा।
2024 के लोकसभा में क्या लगता है कि आप लोग पार कर पाइएगा?
देखिए, 2024 के चुनाव से पहले जिस तरह से भाजपा खेमे में बेचैनी है, बौखलाहट है, घबराहट है, और जिस तरह से जो भाजपा के नेता कहा करते थे एक अकेला सब पर भारी, उनकी स्थिति ये आ गई है कि वो तिनके तिनके को जोड़ करके बना रहे हैं यारी, और उनकी राजनीति कहाँ पहुँच गई है ये लोग देख सकते हैं। लोगों को समझ में आ गया है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को भी ये बात पता है कि इंडिया के प्रति लोगों का जो विश्वास है, लोगों का जो समर्थन है और जो परिवर्तन का बयार पूरे देश में इंडिया के प्रति बह रहा है वो स्पष्ट रूप से दिख रहा है। इसीलिए भाजपा भाजपा के लोग जितना भी कवायद कर लें, अब उस कवायद का उनको कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला है। उनके यहाँ जिस तरह की स्थिति या परिस्थिति खड़ी हो गई है और वो जिस तरह से तिनके तिनके को जोड़ करके अपने आसियाना को बचाना चाहते हैं, उनका आसियाना बचने वाला नहीं है। ये समझ ले कि उनका सिराजा बिखर चुका है और जब 4 जून को चुनाव परिणाम आएगा तो स्पष्ट रूप से दिखेगा कि भाजपा भाजपा के लोग कहीं नहीं है।
फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।